Hello friend, welcome to study news. मौसम के विभिन्न घटकों में पवनों का सर्वाधिक महत्व होता है। यह जलवायु का ऐसा तत्व है जो तापमान एवं वर्षा आदि अनेक तत्वों पर प्रभावकारी नियंत्रण रखता है। तीव्र गति से प्रवाहित होने वाली वायु ही ऊष्मा एवं आर्द्रता को जमीन के एक भाग से दूसरे भाग पर स्थानांतरित करती है। तूफान, वर्षा और अन्य मौसम के घटकों की उत्पत्ति में हवा प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से सर्वाधिक प्रभावशाली कारक माने जाते हैं। तो आज हम इस वीडियो में पवन के बारे में जानेंगे। सो let us start. गतिशील वायु को wind कहते हैं। यह गति पृथ्वी की सतह के लगभग समानांतर रहती है। पृथ्वी से कुछ मीटर ऊपर तक के पवन को सतही पवन और 200 मीटर या अधिक ऊंचाई के पवन को Uparitan पवन कहते हैं। पवन अधिक वायु दाब से कम वायु दाब वाले क्षेत्रों की ओर प्रवाहित होती है। पवन की दिशा जानने के लिए पवन दिक् सूचक या windpipe indicator का प्रयोग किया जाता है, जिसका नुकीला सिरा हमेशा उधर रहता है जिधर से हवा आती है। पवन का वेग मील प्रति घंटे या मीटर प्रति सेकंड से व्यक्त किया जाता है। सतह के पवन को मापने के लिए प्रायः प्याले के आकार का पवन मापी काम में आता है। अब जानते हैं Coriolis प्रभाव के बारे में। पृथ्वी के घूर्णन के कारण पवनें अपनी मूल दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं, जिसे Coriolis बल कहते हैं, जिसका नाम फ्रांसीसी वैज्ञानिक Gaspard-Gustave de Coriolis के नाम पर पड़ा है। उन्होंने सबसे पहले इस बल के प्रभाव का वर्णन सन 1835 में किया था। ये गणितज्ञ, मैकेनिकल इंजीनियर थे। वह पूरक बलों पर अपने काम के लिए जाने जाते हैं। अब जानते हैं पवनों के प्रकार के बारे में। पवन मुख्यतः चार प्रकार की होती हैं: स्थायी पवन, मौसमी पवन, स्थानीय पवन और जेट पवन धारा। पहले जानते हैं स्थायी पवन के बारे में। स्थायी पवनें पृथ्वी की घूर्णन गति के प्रभाव से विकसित होती हैं। इन पवनों को वायुमंडल का प्राथमिक परिसंचरण भी कहा जाता है। ये आधारभूत पवनें होती हैं, इन्हें प्रचलित पवन के नाम से भी जाना जाता है। इन पवनों का विकास अस्थायी वायुदाब पेटियों में उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की दिशा में होता है। ये वर्ष भर एक समान व एक ही दिशा में चलते रहते हैं, जैसे पछुआ, व्यापारिक और ध्रुवीय पवनें। व्यापारिक पवन दक्षिणी अक्षांश के उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंध से भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब कटिबंध की ओर दोनों गोलार्धों में वर्ष भर प्रवाहित होने वाली पवन हैं।
इन पवनों को पुरवाई पवन भी कहते हैं। प्राचीन काल में व्यापारियों को इन पवनों से बहुत लाभ होता था। उनके पानी के जहाज़ को चलाने में काफ़ी मदद मिलती थी। इस वजह से इस प्रकार की पवनों को व्यापारिक पवन कहा जाने लगा। ये पवन 30 डिग्री अक्षांश पर चलती हैं। पछुआ पवन 40 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांश पर चलती हैं। ये व्यापारिक पवनों के विपरीत दिशा में पश्चिम से पूरब दिशा की ओर चलती हैं। दक्षिणी गोलार्ध में इनकी प्रचंडता के कारण इन्हें भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है। जैसे 40 डिग्री से 50 डिग्री के मध्य इन्हें चीखता 40, 50 डिग्री पर प्रचंड पचासा और 60 डिग्री पर इन्हें चीखता साटा के नाम से जाना जाता है। ध्रुवीय पवन बहुत ठंडी होती हैं। इनका जन्म ध्रुवीय उच्च वायु दाब से होता है। ये पवनें व्यापारिक पवनों की दिशा में बहती हैं। इन पवनों के कारण सभी महाद्वीपों के पूर्वी तटीय भाग पर वर्षा होती है। ये पवन जब गर्म पछुआ पवनों से मिलती हैं तो ध्रुवीय वाताग्र का निर्माण होता है, जिससे शीतोष्ण चक्रवात की उत्पत्ति होती है। अब जानते हैं मौसमी पवन या दैनिक पवनों के बारे में। ये वे पवन हैं जो वर्ष में मौसम के अनुसार आते हैं और मौसम के अनुसार समाप्त हो जाते हैं। इन पवनों की उत्पत्ति दिन व रात के तापमान में अंतर के कारण होती है और दैनिक पवनें एक ही मौसम की पवन हैं। इनकी उत्पत्ति भी दिन व रात के तापमान में अंतर के कारण होती है। ये दो प्रकार के होते हैं, समुद्री व स्थलीय समीर और दूसरा घाटीय व पर्वतीय समीर। अब जानते हैं स्थानीय पवनों के बारे में। किसी क्षेत्र में चलने वाली पवनों को स्थानीय पवन कहते हैं। इनकी उत्पत्ति एक स्थानीय स्तर पर तापमान और वायुदाब में परिवर्तन होने के कारण होती है। अगला है जेट वायुधारा। जेट वायुधारा पृथ्वी के वायुमंडल में क्षोभ मंडल में तीव्र गति से बहने वाली पवनें होती हैं, जो पश्चिम से पूरब दिशा में बहती हैं। इसे जेट स्ट्रीम भी कहते हैं। ये तीन प्रकार की होती हैं, ध्रुवीय जेट स्ट्रीम, उपोष्ण पछुआ जेट स्ट्रीम और उष्ण पूर्वीय जेट स्ट्रीम। अब कुछ मुख्य पवनों के नाम के बारे में जानते हैं कि ये कहाँ बहती हैं और इनकी प्रकृति कैसी है। पहला Chinook पवन, ये गर्म होती हैं और ये रॉकी पर्वत श्रेणी में यूएसए और कनाडा में चलने वाली पवन है। दूसरा Foehn पवन, ये गर्म और शुष्क पवन होती हैं। ये आल्प्स पर्वत श्रेणी में स्विट्जरलैंड में चलती हैं। Harmattan पवन, ये सहारा क्षेत्र में चलती हैं। इन पवन को डॉक्टर पवन के नाम से भी जाना जाता है। ये गर्म पवन होती हैं। सिमुक पवन, ये अरब रेगिस्तान में चलती हैं और ये भी गर्म और शुष्क होती हैं।
Norwester, ये न्यूजीलैंड में चलने वाली हवाएँ हैं। ब्रिकफील्ड, ये ऑस्ट्रेलिया में चलती हैं। कोयम्बैग, ये इंडोनेशिया में चलती हैं और लू भारत में उत्तर पश्चिमी दिशा में चलती हैं। और ब्लैक रोलर, ये यूएसए में चलती हैं, ये धूल भरी आंधी की तरह होती हैं। तो ये था इस वीडियो का end. Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.